हेलो दोस्तो स्वागत है इस वीडियो में और आपके चैनल में जिस चैनल में नौलेज और इंफॉर्मिशन बढ़ाने का काम होता है आज हम बंगलोर में स्थीत एक भारतिया फार्मासिटिकल कंपनी के बारे में बात करेंगे और उसका नाम बायोकन लिमिरिड है कंपनी जनरिक सक्रिय दवा सामगरी बानाने का काम करती है जो दुनिया बर में 120 से अधिक देशों में बेची जाती है तो चलो और भी इस कंपनी के बारे में आगे बात करती है बायोकन कंपनी की स्थापना 1978 में 10,000 के पुंजी के साथ ही गई थी और इसका दो करमचरण के साथ किराई के घर में स्टार्ट अप शुरू हुआ बाजार में जाने के लिए बायोकन का पहला प्रोड़क पपीना था जो पपया में पाए जाने वाला एंजाइम था जो बीर को धुंदला होने से रोकता रह 1983 तक कमपनी ने एंजाइम को मिश्रित किया और उने दुनिया भर में शराब बनाने टपडा, जैवा इंदन, पशुचारा और ऐसे अन्य उद्धोगों को पुरवटा किया 1989 में उनिलेवर द्वारा आईरिश बायोकन का अधिकरण किया गया तब 1990 के मध्य में किरण मजुद्धार शौ ने एंजाइम के बजाए फार्मासोटिकल पर ध्यान केंद्रित दरने का निर्नाई किया और उनिलेवर प्रमुक शेयर होल्डर था और उनिलेवर की अनुमिति नहीं थी इस कारण से अपनी पैसों की बचत से बायोकन कमपनी को हिस्सेदारी इनलेवर से वापस ले ली 2003 को दुनिया की पहली कमपनी बनी जिसने हुमन इंसुलन विक्सित किया बायोकन डायबिटीज, नेफरोलोजी, अलकोलोजी और कार्डियोलोजी इन चार चिकिस से विववव में 36 ब्रांड शामिल है कमपनी के एमडी कीरन मजुद्दर शौ एक महत्वपूर्ण शक्तिशाली महिला है और फाइनेशल टाइम्स में टॉप 50 उमन्स में बिजनेस रिस में इनका नाम आता है उनको 1989 के पदमश्री और 2005 के पदमभूशन यह दो राष्टिय पुरसकार से सन्मानी किया गया 2001 में कमपनी ने लवस्ट 18 के निर्मान के लिए US FDA द्वारा अनोमदिद होने वाली पहली भारतिय कमपनी बनी 2006 में पहली बार स्वधे शुरूप से विक्सित मानव निर्मित मोनोक्लोनल एंटी बोडी बनाई आगे डॉक्टर एपीजे अब्दूल कलमजी ने भारत के सबसे बड़े बायोटेग हब बायोकन पार्क का उद्गाडन किया 2016 में बायोकन ने स्टन कैंसर के लिए भी बहुत कुछ किया 2016 में जपान के बायोसिमलियर इंसुलिन ग्रार्लिन पेन लॉइंट करने वाली पहली भारतिय कंपणी बनी और भी बड़े काम कंपणी ने किये है और बायो टेक्नलोजी में अपना महत्वपुर्ण युगदान दे रही है तो दोस्तो यह थी बायोकन कंपणी के बारे में कुछ महत्वपुर्ण जानकारी तो दोस्तो यह वीडियो आपको कही से लगा एक केमेंट्स में जरूर बाताना और हाँ जाते जाते चैनल को सब्सक्राब करके जाते है तो तक के लिए बाय एंटे